आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं WhatsApp नोटिफिकेशन बंद कैसे करें या फिर WhatsApp नोटिफिकेशन ओफ कैसे करें तो इसके लिए आप अपने फोन में सैटिंग्स को ओपन करिए और फोन के सैटिंग्स ओपन करने के बाद नीचे आईए और नीचे आकर आपको मिलेगा एक Notifications का Option Notifications and Control Center या फिर आपके फोन में हो सकता है Notifications and Status Bar के नाम से तो इस पर आप किलिक करिए और किलिक करके ऐसा पेज आपके सामने आएगा और अगर आपको ये Option नहीं मिलेगा तो आप अपने फोन की Settings को Open करने के बाद Search Settings पे किलिक करिए उसके बाद Type करिए यानि कि Search करिए Notifications उसके बाद आपके सर्च में Notifications and Control Center या फिर Notification and Status Bar का Option आ जाएगा इस पर आप किलिक करिए किलिक करने के बाद आपको मिलेगा Allow Notification या फिर Manage Notification या फिर Notification या फिर आपके फोन में मिलेगा App Notification इस पर आप किलिक करिए किलिक करके कुछ सेकंड्स का वेट करिए ऐसा पेज आपके सामने आएगा उसके बाद यहाँ पर नीचे आईए और नीचे आकर आपको मिलेगा WhatsApp इस तरीके से WhatsApp पर आप किलिक करिए WhatsApp पर किलिक करके उपर आपको मिलेगा Allow Notification या फिर Show Notification तो इसके सामने इस वाले Option पर किलिक करिए और इसे बंद करिए और अब WhatsApp की Notification आपके फोन में बंद हो चुके है तो इस तरीके से WhatsApp Notification बंद करें तो आर आपको वीडियो पसंद आई तो हमारी वीडियो को लाइक जरूर करें